हेलो इस्टूटेंट्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैलन्ज टूटोरियल क्लासेज बाई गरी मासी आज हम लोग सेकेंट्सम की मैस पढ़ेंगे जिसका नाम मैथमेटिक्स टू है और इसमें हम लोग की यूनिट टू का चैप्टर फंक्शन चल ला है तो आईए देखते हैं कि आज हम लोग क्या करेंगे तो देखिए टाइपस ऑफ फंक्शन पढ़ना है हम लोग को रियल फंक्शन रियल सेट B काईउमेंट मिल जाता है अब यह जो एकस एलिमेंट है यह जो एकस एलिमेंट है यह जो एकस एकस है वो किसके इकवल है y के equal, y किसका element है, b का, where y is dependent variable, y को हम क्या बोलते है, dependent variable, और x को क्या बोलते है, independent variable, x क्या है, domain का element है, जो set a है, y क्या है, co-domain या range का element है, जिसको हम set b कहते है, for example, fx is equal to 1 upon x minus 2 given, fx को हम क्या लिख सकते हैं, y, y is equal to 1 upon x minus 2, if x minus 2 is equal to 0, then the function is not defined, सीधी सी बात है, अगर ये value 0 हो जाएगी, तो 1 upon 0 is equal to क्या आता है, infinity आता है, और infinity को हम क्या बोलते हैं, not defined, x minus 2 is equal to 0 का मतलब है, x की value कितनी आई, 2 आई, और x की value गर आप 2 put कर दोगे, तो नीचे क्या आ जाएगा, 0, 1 से डिवाइड करोगे, 0 से डिवाइड करोगे बन को, तो आपको क्या मिलेगा, infinity, next example है, fx is equal to y and fx is equal to x minus 1 upon x minus 2, तो यहां से हमने लिख लिया, fx की दो values given है, तो इन दोनों को हमने equal कर लिया, y is equal to x minus 1 upon x minus 2, cross multiplication कर दिया, तो हमें मिल गया, यह, फिर में y से अंदर multiply कर दिया, उसके बाद यह minus 2y वाला equal to के इस तरफ ले गए, चीक है, तो देखिए, 2y minus 1 आ गया, और इस x को equal to के left hand side पे ले आए, तो यहां इन दोनों में x common ले लिया, y minus 1 बचा, और यह 2y minus 1, तो x की value मिल गए, 2y minus 1 upon y minus 1, for y is equal to 1, there is no real values of x, सीधी सी बात है, अगर y is equal to 1 हो जाएगा, तो नीचे upon क्या आ जाएगा, 0, तो answer क्या आएगा, divide करने पे infinity, तो not defined function आ जाएगा, तो फिर not defined आ जाएगी x की value, ठीक है, value of x for which above equation is, लिखा है, for y is equal to 1, there is no real values of x, for which the above equation is satisfied, चीक है, hence, rs is equal to, rs क्या है, range के लिए बोला गया है, r, real number के लिए बोला गया है, minus 1, यह देखिए, curly bracket के अंदर 1 लिखा है, मतलब सारे real numbers, इस y की जगे पे सारे real numbers हो सकते हैं, except 1, क्योंकि 1 रखते ही हमें upon में क्या मिल जाता है, 0 मिल जाता है, तो वो पूरी value जो होगी, वो not defined आएगी, इसलिए except 1 को छोड़के, हम कोई भी value आएगी, ले सकते हैं, real numbers में, के वल क्या नहीं ले सकते हैं, 1, that is the set of all real numbers, except 1, अब जब real number की बात हो रही है, तो हम आपको बता देते हैं, real number होता क्या है, real number में rational number और irrational number आते हैं, rational number में भी दो तरह के number आते हैं, integers आते हैं और fraction में जो number लिखे हुए होते हैं, irrational number में कैसे numbers आते हैं, root वाले, root 3, pi, πi जो होता है वो irrational नंबर होता है, अब integers कैसे होते हैं, integer में 0 भी होता है, minus की values भी होती हैं और plus की values भी होती है. fraction में इस तरहिके से लिखते है, p upon q की form में, 1 upon 2, 2.5, तो 2.5 में खुंच हटाओगए 25 upon 10 आ जाएगा, ठीक है तो यह हमने आपको real numbers ऐसे ही बता दिया है पता होना चाहिए कि real numbers होते क्या है real numbers में rational और irrational दोनों numbers आते हैं और rational में integers भी आते हैं और fraction वाले number भी आते हैं ठीक है blackboard को रब कर देते हैं और इसकी pick description box में डाल देते हैं उसके बाद हम लोग next फिर से करेंगे कि यह हम लोग का page number one है उसके बाद हम लोग page number two करेंगे ठीक है अब देखिए यह हमारा page number two अब इसमें देखिए closed interval आपको पता होना चाहिए इस तरीके से बिग ब्रैकेट लगा हो अंदर लिखा हो एक कॉमा बी तो इसका मतलब क्या होता है कि x belongs to real numbers और x is greater than equal to a less than equal to b अब यही जो बिग ब्रैकेट है यह इस direction में ऐसे लिख किया ठीक है तो अब इसका क्या मतलब है यह open interval हो गया open interval में यहाँ पे x is greater than a less than b होता है equal to a sign नहीं आता है अब यह open interval में लिखा हुआ है a, infinity है a, infinity का मतलब क्या हुआ कि x is greater than a open interval का मतलब यही हो गया x belongs to real numbers फिर अब यह क्या लिखा है closed interval के अंदर a लिखा हुआ है और open interval में infinity लिखा हुआ है तो infinity को हम यहाँ पे नहीं लिखाते है चीक है तो क्या हो जाएगा closed interval है तो x is greater than equal to a अब इस वाले में देखिए open interval है इधर और minus infinity लिखा है और closed interval में a लिखा है तो closed interval में a लिखा है और इस तरफ लिखा हुआ है तो मतलब क्या हो जाएगा कि a is greater than equal to x जहाँ पे यह b लिखा हुआ था यहाँ पे close हो रहा था उस प्लेस पे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है a तो यहाँ b क्या था greater than equal to x था ऐसे यहाँ पे a क्या हो जाएगा greater than equal to x हो जाएगा algebraic function इस तरह के function को हम algebraic function बोलते हैं 2x square plus 4x plus 3 polynomial function fx is equal to a0 plus a1x plus a2x square इस तरीके से an x की power n अब यह जो 1,2,3,4 n जा रहा है यह किसको belong कर रहा है natural numbers को जो उनने यहाँ पे लिख दिया a1,a2,an क्या है belongs to our real numbers तो यह कैसा function कहलाएगा गर इस तरीके से हो polynomial function degree of polynomial हम कैसे देखते हैं fx is equal to ax plus b x की power यहाँ पे क्या है 1 है तो यह linear polynomial हो गया इस equation में x की power 2 है तो maximum power x की क्या है 2 है तो यह quadratic polynomial हो गया यहाँ पे a is not equal to 0 होना चाहिए अब fx is equal to ax cube plus bx square plus cx plus d लिखा हुआ है तो इसमें maximum x की power कितनी है 3 है तो इसकी degree of polynomial क्या हो गया cubic polynomial ठीक है rational function क्या होता है fx is equal to px upon qx qx is not equal to 0 अब यही हमने rational function का example ले लिया है क्या ले लिया है fx is equal to fx क्या होता है y होता है x square plus 5x plus 7 upon x square minus 3x plus 2 is a function जो नीचे वाला function था उसको हमने लिख दिया not equal to 0 the domain of function is r minus अब देखो अगर यहां पे fx की form में fx का मतलब क्या होता है y ठीक है y is equal to यह है तो domain निकलेगा और अगर x is equal to होता तो range निकलता ठीक है तो domain निकलेगा तो इसमें क्या है real numbers में minus कर देंगे कौन से numbers 1,2 अगर 1,2 के अलावा कोई भी real number यहां पे हम रख देंगे तो यह जो function है नीचे वाला qx वाला वो 0 नहीं होगा आप अगर 1 रख के देखो 1 का square 1 minus 3 plus 2 तो 1 plus 2 3 हो जाएगा तो 1 नहीं होगा अब 2 रख के देखें 2 की power 2 4 4 minus 6 minus 2 और यह plus 2 है तो यह भी 0 हो जाएगा इसके बाद अगर आप 3 रखोगे तो ऐसा नहीं होगा 3 का square 9 फिर 9 minus 9 0 और लेकिन फिर भी 2 बचेगा तो फिर यह 0 नहीं होगा तो कौन से 2 number रखने पे 0 हो रहा है यह वाला function 1 और 2 तो real number से हमने minus कर दिया curly bracket के अंदर लिखा है 1,2 तो यह इसका क्या हो गया the domain of the function is this अब यह है fx is equal to second example 1 upon x की power n अगर x यहाँ पे 0 हो जाएगा तो function not defined हो जाएगा 0 के अलावा कुछ भी हो सकता है तो n belongs to n यह वाला n जो है natural numbers को belong कर रहा है whose domain is real number में अगर हम 0 हटा दे real number से अगर हम 0 हटा दे क्योंकि real number में हमारे क्या आते है real number में हमारे rational और irrational दोनों आते हैं और rational में integer और fraction वाले number आते हैं तो जो integer होते हैं उसमें 0 भी होता है plus की number भी होते हैं minus के number भी होते हैं तो अगर हम यहाँ पर x is equal to 0 ना रखें बाकि कोई भी real number रखें तो यह function not defined नहीं होगा 0 रखने पे हो जाएगा तो इसलिए real number से हमने क्या minus कर दिया 0 ठीक है तो यह भी हमारा domain है अगर यहाँ पर function ऐसा लिखा होता x is equal to y की form में लिखा होता तो हमारा range निकलता आज के लिए इतना ही All the best to all of you Thank you